हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एक बढ़िया सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आज मैं बनाऊँगी भिंडी की बहुत ही मज़ेदार सी और टेस्टी सी रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लेंगे तो दोबारा इसे ज़रूर ट्राई करेंगे, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और झटपट बन के तैयार हो जाती है। तो bhindirecipe बनाने के लिए सबसे पहले हम सामग्री देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है हाफ के जी भिंडी, जिसको पानी से अच्छी तरह से वॉश करके इसको मैंने कट कर लिया है। तो लंबा भिंडी मैंने रखा है और दोनों तरफ से देखिए मैंने कट करके साफ़ करके अच्छी तरह से भिंडी को रख लिया है। इसके बाद यहाँ पे मीडियम साइज के मैंने दो लाल टमाटर ले लिए हैं। यहाँ पे थोड़ी सी मैंने मूंगफली ले ली है और यहाँ पे लिया है मैंने नारियल, सूखा नारियल का छोटा छोटा टुकड़ा करके थोड़ा सा ले लिया है। एक बड़ा प्याज मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। मिर्ची ले लिया है तीन, हरी वाली मिर्ची मैंने ले लिया है। और यहाँ पे मैंने एक कप दाल लिया है। तो इसमें अरहर, मसूर और मूंग दाल मिक्स है, तो मिक्स दाल मैंने एक कप लिया है। अब यहाँ पे मैंने देखिए दाल को धो के रखा था, तो इसको मैं कुकर में डाल दूँगी, यानी कि सारा दाल हमें कुकर में डाल देना है। अब इसके बाद यहाँ पे जो भिंडी कट करके मैंने रखे हैं, सारा भिंडी भी हम कुकर में डाल देंगे। और इसके बाद मूंगफली और जो नारियल का छोटा-छोटा टुकड़ा मैंने कट किया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। और अब बारी आती है मिर्ची की। तो मिर्ची देखिए हम तीन भागों में छोटा-छोटा कट करके चाकू से इसको भी डाल देंगे। और टमाटर को हम चार भाग में इस तरह से कट लगा के इसको भी डाल देंगे। तो दोनों टमाटर हमें कट कर लेना है। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक। तो एक चम्मच भर के हमें स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देना है। अब यहाँ पे चार ग्लास भर के इसमें कुकर में पानी डाल देना है और एक चम्मच हमें इसमें ऑयल डाल देना है। और इसके बाद हम कुकर में ढक्कन लगा देंगे और गैस को ऑन करेंगे और इसके ऊपर हम कुकर को चढ़ा देंगे। और चार सीटी आने तक हम कुकर को गैस पे रखेंगे। तो जैसे चार सीटी पूरे हो जाए, गैस को हम नीचे उतार के रख लेंगे और इसके बाद हम कुकर को खोल देते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ें हमारी बहुत ही अच्छी तरह से गल गई हैं। ये देखिए दाल भी गल गया है, टमाटर भी बहुत ही अच्छी तरह से गल के तैयार है और भिंडी भी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से गल के तैयार हो चुकी है। तो अब हमें तड़का लगाना है। तो यहाँ पे देखिए गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है और इसमें मैंने तीन चम्मच सरसों के तेल डाल दिए हैं। और जैसे हल्का सा तेल गरम हो जाए, इसमें एक चम्मच भर के जीरा डाल देना है और जीरे को अच्छी तरह से चटकने देना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने कम से कम पाँच छः लाल मिर्च ले लिए हैं खड़े और साथ में पाँच छः मैंने लहसुन छोटे-छोटे मैंने कट करके ले लिए हैं तड़के के लिए। तो अभी तड़के को हमें अच्छी तरह से लाल कर लेना है मीडियम फ्लेम पे और इसमें हम थोड़ा सा चुटकी भर डाल देंगे हींग।
और इन सभी चीज़ों को चला के हमें अच्छी तरह से सुनहरा यानी कि लाल कर लेना है, जैसे इसमें से अच्छी खुशबू आने लगे। अब यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, यहाँ पे डाल देना है मिक्स मसाला एक चम्मच भर के, गरम मसाला आधा चम्मच और आमचूर पाउडर आधा चम्मच। और इसके बाद इन सभी चीज़ों को हमें चला के अच्छी तरह से मसालों को पका लेना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे एकदम लो कर देना, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। और इसके बाद देखिए ये जो दाल है हमारी, इसमें हम पूरी दाल को डाल देंगे, पलट देंगे। और उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इस दाल को हमें चला के अच्छी तरह से कम से कम तीन से चार मिनट तक पका लेना है। और इसके बाद अभी यहाँ पे मैंने पैन में दो चम्मच ऑयल मैंने मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से मैंने हीट कर लिए हैं। अब इसमें जो कटा हुआ प्याज था उसको डाल देंगे। देखिए तड़के के साथ मैंने प्याज नहीं डाला था क्योंकि अच्छी तरह से जो प्याज है भून नहीं पाता तड़के के साथ, तड़का पहले ही जल जाता, इसीलिए प्याज को मैं अलग से यहाँ पे अच्छी तरह से इसको फ्राई कर रही हूँ। तो मीडियम फ्लेम पे इसको हमें अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो देखिए प्याज का जो कलर है बहुत ही अच्छी तरह से सुनहरा हो चुका है, इसको मैंने भून लिया है। अब इस प्याज को हम इस दाल में डाल देंगे। ये देखिए सारा प्याज हमें डाल देना है और अच्छी तरह से प्याज को दाल के साथ मिक्स कर लेना है। और गैस को हमें ऑफ़ कर देना है क्योंकि हमारी ये रेसिपी बनके तैयार हो गई है। आप इस रेसिपी को गर्मा गर्म चावल के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो यदि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you मेरा वीडियो देखने के लिए। Bye bye.